कि सूर्य उदय होता है फिर अस्त होता है, लेकिन वो सूर्य अस्त होता है तो ऐसा नहीं है कि उदय होने के लिए नहीं होता है। तो हम यही जानते थे कि हमारे जीवन का सूर्य अस्त हुआ है, लेकिन हमारे कर्मों से, हमारे परिश्रम से हमारे जीवन का सूर्य उदय होगा। और निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने गदाधारी की कृपा से हमारा चयन वरिष्ठ प्रवक्ता डायट के पद पर किया है।
का अपना कोई मौका भी नहीं होता, जहाँ भी जाता है सिर्फ रोशनी फैलाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनंदन आपका इस JRF JUNCTION चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि मैं अभी UPPCS, बिहार पीसीएस जो के जो टॉपर्स रहे हैं या जिस उसमें सफल हुए हैं, उनकी एक सीरीज चला रहा हूँ। उसी की सीरीज में आज हम लोग आप लोग के लिए एक मोटिवेशन स्टोरी लेके आए हैं। तो अभी सर आपका क्या नाम है?
हमारा नाम संतोष कुमार उपाध्याय और मेरा गृह जनपद आजमगढ़।
जी। तो सर अभी आपका किस पोस्ट पे सिलेक्शन हुआ है?
हमारा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित UPPCS 2020 की परीक्षा में वरिष्ठ प्रवक्ता डायट के पद पर चयन हुआ है।
जी। अ, तो सर अभी आप इलाहाबाद से कितने समय से तैयारी कर रहे हैं?
हम 98 में इलाहाबाद आए हुए थे इंटरमीडिएट करने के बाद, तब से लगातार यहीं से स्नातक परास्नातक किए और तब से लगातार ही हम यहाँ पे प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते रहे। बीच में कई बार सफलता मिली जो प्री और मेंस के रूप में रही, लेकिन अंतिम रूप से चयनित नहीं हो पाए थे। और लगातार हम अन्य राज्यों की मुख्य परीक्षा, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा, लगभग अट्ठारहवां मेंस ये हमारा था, जिसके बाद हमको चयन मिला, हमारा चयन हुआ।
अ, जैसा कि सर बता रहे हैं कि सर कुल 18 मेंस दे चुके हैं और अभी सर को आए लगभग इलाहाबाद 22 वर्ष हो गए। तो सर ये 22 वर्ष, अ, एक जो इलाहाबाद रहने का एक वो था, इसका क्या मोटिवेशन था? क्योंकि बहुत सारे लोग अपनी जर्नी को, सिविल की जर्नी को बीच में ड्रॉप आउट करके चले जाते हैं, तो आपका क्या एक मोटिवेशन बना रहा कि आप कंटिन्यू काम करते गए और अंततः सफलता मिली?
जैसे संगत का असर होता है तो ठीक वही रहा कि हम जब इलाहाबाद आए हुए थे 98 में इंटरमीडिएट करके, तो हमारे साथ हमारे ही विद्यालय के इंटरमीडिएट किए हुए उनतालीस लोग एक साथ आए हुए थे, जिसमें धीरे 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 चयन होना शुरू हुआ और लगभग अधिकांश का चयन हो गया। अपर पीसीएस, मेडिकल में, डॉक्टर में, इंजीनियर में और, अ, अध्यापक में लगभग लगभग लोग चयनित हुए। बस एक हम ही बच, बचे गए, बचे रह गए थे और हमारा चयन भी इस बार हो गया है।
जी। अ, तो सर जैसे अभी आपने तैयारी की, इतना लेट एक सिलेक्शन मिला, लेकिन थोड़ा सा एक कहते हैं कि सर थोड़ा देरी हुई, लेकिन सिलेक्शन अंततः अगर आप परिश्रम करते हैं तो सफलता आपको निश्चित तौर पे मिलती है। तो सर कैसे आपने तैयारी की कि इतना, अ, जर्नी में टाइम इतना लगा?
कभी भी जब भी हम परीक्षा देते थे, जब भी परीक्षा नज़दीक आती थी, कुछ ऐसी समस्याएँ आ जाती थीं, जैसे कि मानव जीवन में आती भी हैं, सबके जीवन में आती हैं, पारिवारिक जीवन में आती हैं, तो कुछ ऐसी समस्याएँ आ जाती हैं जिससे हम अपना पूर्ण पूर्ण रूप से शत प्रतिशत नहीं दे पाते थे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन किस कभी कभी लाट और ललाट का भी खेल हो जाता था और अक्सर जैसे प्री परीक्षा तो आ, हमको लगता है कि 2010 के बाद से लगभग लगभग प्री परीक्षा कभी रुका नहीं, लेकिन मुख्य परीक्षा में असफल होने के बाद बड़ी निराशा होती थी, लेकिन घर परिवार मित्रों ईश्वर का सबका बड़ा सहयोग रहा, ईश्वर का आशीर्वाद रहा कि हम लगातार लगे रहे। और जब भी हम असफल होते थे तो हमें सिविल लाइन्स हनुमान जी के मंदिर पे एक लाइन लिखी हुई है, वीर भोग्या वसुंधरा, और उस लाइन से हमें बड़ी ऊर्जा मिलती थी और वहाँ से यही ऊर्जा मिलती थी कि ये धरती वीरों के लिए है, कायरों के लिए नहीं।
बिल्कुल।
और हम बड़े ही सकारात्मक भाव से बड़ी दुगनी ऊर्जा से गिर कर फिर उठते थे और बड़े मन से पढ़ते थे।
जी। तो सर जैसे अभी आपने तैयारी की, तो सर जैसे बहुत सारे स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो वो अभी बहुत सारे लोग होंगे जो बिल्कुल आपकी तरह होंगे, किसी का लास्ट अटेम्प्ट होगा या किसी का भी दो चार अटेम्प्ट बाकी होगा और वो अपने एक थक गए हैं ज़िंदगी से, उन्हें लगता होगा कि मैं टूट चुका हूँ, तो उनके लिए भी आप एक निश्चित तौर से मोटिवेशन है कि भाई अपने कोशिश करते जाओ, कोशिश करते जाओ, अंत में जीत आपको मिलनी ही है। तो अभी आप उनके लिए कैसे क्या कहना चाहेंगे, वो कैसे तैयारी करें?
देखिए, प्रतियोगी परीक्षा निश्चित रूप से अनिश्चितता भरा है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि निश्चित नहीं है। अगर हम अपनी पूरी ऊर्जा लगा के पूर्ण मनोयोग से, सकारात्मक भाव से और अपने अंदर बिल्कुल किसी भी नकारात्मक चीज़ों का प्रवेश ना होने दें और जो चीज़ें हैं जो हम पढ़े हुए हैं, ऐसा नहीं है कि हम एक नंबर पा के सफल होते हैं और एक नंबर ही कम पा के हम असफल हो जाते हैं, तो ये हमारे गुणवत्ता का निर्धारण नहीं होता है।
बिल्कुल।
हमारे गुणवत्ता का निर्धारण तभी होता है जब हम सफल होते हैं। तो उसी सफलता के लिए हमको पूर्ण प्रयास करना चाहिए, बड़े मनोयोग मनोयोग से करना चाहिए। जो चीज़ें हम पूर्व में पढ़े हुए हैं उनको बिल्कुल तथ्यपरक या जो भी चीज़ें हैं उनको याद करें और हमें नकारात्मक चीज़ों से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। और ये और जब भी हम पढ़ें तो ये सोच के पढ़ें कि ये हम अच्छा करेंगे और अब की बार और अच्छा करेंगे, तो निश्चित रूप से आपका कब अच्छा हो जाएगा ये कोई नहीं जानता।
अच्छा सर, कितने आवर की स्टडी आप करते थे? जैसे अभी 22 साल लगा तो वो भी कितने आवर की स्टडी आप डेली करते थे?
देखिए, जब परीक्षा आती थी निश्चित रूप से पढ़ाई का वो समय बढ़ जाता था, चाहे हम हो या कोई भी प्रतियोगी छात्र हो, चाहे प्रारंभिक परीक्षा हो चाहे मुख्य परीक्षा हो। प्रारंभिक परीक्षा में हमको कुछ ज़्यादा विशेष रूप से मेहनत करनी पड़ पड़ जाती है, जैसे कुछ नई चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं, हमेशा पढ़नी पड़ती हैं, जैसे करेंट की चीज़ें जो परंपरागत है वो तो हमारा पूर्व का पढ़ा हुआ, लेकिन करंट की चीज़ों से हमें अपडेट रहने के लिए कम से कम डेढ़ महीना दो महीना पहले से बड़ा ही सुनियोजित तरीके से पढ़ना पड़ता है।
और जहाँ तक मुख्य परीक्षा की बात है तो सिलेबस के अनुसार हम तैयारी करते हैं, लेकिन उसको भी करंट से अपडेट करके ही पढ़ते हैं। तो उसके लिए जब आपकी मुख्य परीक्षा हो तो आपको समय का कोई हम ये निश्चित मानक नहीं बता सकते कि आप कितने घंटे पढ़िए कितने नहीं, लेकिन जितना अधिकतम आप कर सकते हैं उतना अधिकतम करिए, चाहे वो चीज़ें आपको आठ घंटे में, चाहे दस घंटे में, चाहे बारह घंटे में, जब तक कि आपका मानसिक रूप से आपका दिमाग ना कह दे नहीं अब बस आज बहुत हो गया, अब कल कल की भूख बची रहे तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है।
बिल्कुल।
और जब भी हम सुबह उठें तो ये सोच के उठें कि हम आज और बेहतर करेंगे, और हमारा कल जो होता है वो आज पे निर्भर करता है, आज हम क्या किए हैं, ये हमारा, इसी से हमारा कल निर्धारित होगा।
बिल्कुल।
अगर आज हम पढ़े लिखे हैं, पढ़े हैं, खूब मेहनत किए हैं, तो निश्चित रूप से हम कल भी पढ़ेंगे।
बिल्कुल।
इससे क्या होता है, हमको एक आत्मविश्वास मिलता है। जब जैसे हम किसी भी परीक्षा में पढ़ते हैं, बैठते हैं, जब चाहे वो प्रारंभिक परीक्षा हो चाहे मुख्य परीक्षा हो, तो पढ़ के जब हम कोई चीज़ जाते हैं तो हमारे अंदर एक आत्मविश्वास रहता है कि हम पढ़ के आए हैं। तो हम गलत चीज़ों को भी कहीं ना कहीं जिसके बारे में हमको बिल्कुल नहीं पता है, कुछ ऐसे प्रश्न आते हैं जब भी आप जब भी प्रारंभिक परीक्षा देंगे या मुख्य परीक्षा देंगे, कुछ ऐसे शब्द आ जाते हैं, कुछ ऐसे प्रश्न आ जाते हैं जिनके बारे में हमको लगता है कि 99% लोगों को कुछ नहीं पता होता है, लेकिन हो सकता है उस प्रश्न को 40% से ऊपर के लोग सही करके आ जाते हैं। तो वो कॉन्फिडेंस होता है जो हम पूर्व में पढ़े होते हैं, वो आत्मविश्वास हमको उसके नज़दीक ले जाता है। तो हमको बड़े मनोयोग से, बड़े ही सकारात्मक भाव से पढ़ना चाहिए। समय का कोई वो नहीं है, आठ घंटा छः घंटा, बस रेगुलरिटी नियमित रूप से रहें। हमको जब हमारा परीक्षा हो तो हमें बिल्कुल ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें एक लक्ष्य बना के कि हमको बस ये परीक्षा टारगेट बना करके कि हम हमें इसमें अपना शत प्रतिशत दे करके और किसी भी तरह से हमको पास होना है।
बिल्कुल। तो सर जैसे अभी आपको क्या लगता है कि जो ये संघर्ष का दौर 22 साल तक खिंचा, इसके पीछे कोई आपकी कोई कमी थी या कौन सी ऐसा रीज़न आपको लगता है कि आपने वो गलती की और जो बहुत सारे एस्पिरेंट तैयारी कर रहे हैं वो ये गलती ना करें, तो ऐसा कौन सा आपको पॉइंट लग रहा है कि 22 वर्षों में आपने ये गलती की इसलिए सिलेक्शन में थोड़ा देरी भी हुई?
देखिए, हर प्रतियोगी, चाहे हम हो या कोई भी हो, अपनी कमियां स्वयं जानते हैं और हमारी कमी कोई दूसरा नहीं दूर पा दूर कर पाएगा।
बिल्कुल।
हमें स्वयं का चिंतन और मनन करना चाहिए कि हमें किस तरह से, किस कहाँ हमारी कमियां रह गई हैं, कौन सा पक्ष हमारा कमज़ोर रह गया है या कहाँ से हमको समस्या आ रही है। ठीक। और प्रतियोगी परीक्षा देते समय ये विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, तैयारी करते समय, कि हमें भावनात्मक रूप से बहुत कमज़ोर नहीं होना चाहिए,
बिल्कुल।
क्योंकि वो कमज़ोरी कहीं ना कहीं हमको पीछे करती है। क्योंकि जब हम परीक्षा हॉल में बैठते हैं जब हम एग्ज़ाम के लिए बैठते हैं तो निश्चित रूप से परीक्षा हमेशा आपका परफॉर्मेंस देखता है, ये नहीं देखता कि आपके साथ समस्याएँ क्या आई हैं, विगत तीन सौ पैंसठ दिनों में आपने क्या क्या झेला है, क्या कौन सी समस्याएँ आई हैं, क्या दिक्कतें आई हैं, ये सबसे कोई मतलब नहीं है। बस वो आपका ये देखता है कि आपने कितनी मेहनत किया है।
बिल्कुल, वो आपका इंडिविजुअल होता है।
तो उस मेहनत को करने के लिए, ठीक, उस मेहनत को करने के लिए हमें बस ये एक चीज़, जैसे हम ही थे, हम कई बार ऐसा हुआ कि परीक्षा देते थे टूट जाते थे और लगता था कि अब निराश हो चुके हैं, और यहाँ तक कि कभी दशमलव से बाहर हुए, कभी एक नंबर से बाहर हुए, कभी चार नंबर से बाहर हुए, बड़े ही नज़दीकी नज़दीकी हमारा चयन रुका। लेकिन उसके पीछे बस एक ही बात हमारे मन में हमेशा रहती थी कि अगर सूर्य अस्त होता है तो हमारे भी जीवन का सूर्य उदय होगा, और निश्चित रूप से वही भाव और वही विचार हमारा हमारे लिए सकारात्मक रहा और आज आप लोगों के सामने हमारा रिजल्ट रहा।
जी। अ, तो सर अभी जैसे आप तैयारी कर रहे हैं और बहुत सारे आपके अभी भी हो सकता है जो एक दो अटेम्प्ट बचा हो लेकिन वो अभी हार नहीं माने हैं, वो तैयारी कर रहे हैं और अभी मेन प्री का एग्जाम्स होने वाला है, तो अभी उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जो हमारे मित्र हैं, चाहे वो हमारे सहपाठी हों, समकक्ष हों या हमारे अनुज हों, और सीनियर की तो कोई बात ही नहीं है, जो सीनियर होगा वो सिलेक्ट होगा कहीं ना कहीं।
बिल्कुल, क्योंकि आपका है।
तो हमारा अपने छोटों से एक आ, मतलब ये उनके लिए एक संदेश है कि आप अपने को भुलावे में ना रखें और जब भी पढ़िए तो इस मन से पढ़िए कि नहीं हमको बड़ी ईमानदारी से और उसमें कहीं से कुछ नहीं हमको ये कर चोरी ना करके करें किसी भी चीज़ की। अगर हमको पढ़ना है, अगर हमको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा, संघ लोक लोक सेवा आयोग की परीक्षा टॉप करनी है या पास करनी है तो हमें निश्चित रूप से उसके मानकों को पूरा करना है। तो उसके मानक हम कहाँ से पूरा करेंगे? उसके मानक हम तभी पूरा करेंगे जब हम पढ़ेंगे और हमारा एक ऐसा माहौल बने, ऐसा संगत बनाएँ, ऐसे मित्रों का चयन करें जो उस परीक्षा से जुड़े हुए हों, जो लगातार प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा के प्रक्रिया में बने हुए हों। और जब उनका हम चयन करेंगे, अपने मित्रों का चयन करेंगे, तो हम अध्ययन करेंगे और अध्ययन का असली मज़ा तभी आता है या लिखने का मज़ा तभी आता है एग्जामिनेशन हॉल में जब हम किसी चीज़ को पढ़ लें और पढ़ के व्यक्त कर लें, चर्चा और परिचर्चा। क्योंकि आज हम सोच लें कि अपने कमरे में बंद होकर के सिर्फ और सिर्फ अपनी दुनिया से मतलब रख के हम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग या संघ लोक सेवा आयोग या किसी अन्य आयोग की परीक्षा को पास कर लें तो ये बड़ा मुश्किल है। क्योंकि जब हम पढ़ेंगे तो और जो हमारे साथ के जो हमारे सहपाठी हैं, समकक्ष हैं, जूनियर हैं, जो भी हैं, जिनके साथ हमारा एक चार या पाँच लोगों का ग्रुप बना हुआ है, उनके साथ हम बैठेंगे तो हम निबंध से लेकर के और जो जीएस के।
चारों पेपर हैं, किन किन विषयों पे कैसे कैसे हमको पढ़ना है, चर्चा करेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम जानते हैं लेकिन पता चलता है कि सामने वाला हमसे बेहतर जानता है।
बिल्कुल।
तो जब हम एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं तो सामने वाले की बातों को हम कितनी गंभीरता से लेते हैं या उन चीज़ों को वो कितने बढ़िया से बताते हैं, तो वो चीज़ें हमारे निश्चित रूप से उस समय हमारे मानस पटल पर अंकित हो जाता है, वो लेखनी के रूप में चल देता है।
बिल्कुल।
जी।
कौन सा ऐसा मोटिवेशन था जो आपको कंटिन्यू 22 साल की जर्नी चलने के लिए एक प्रेरणा स्रोत के रूप में काम करता था?
देखिए, निश्चित रूप से हमें कुछ ऐसी लाइनें होती हैं और सबके जीवन में होती हैं जिनसे उनको प्रेरणा मिलती है। तो जब हम लगातार असफल होते थे, लगातार प्री परीक्षा या मुख्य परीक्षा या कोई भी परीक्षा जब असफल होते थे, तो हमें बस एक ही चीज़, और इधर कुछ दिनों में जैसे विगत दो तीन साल पहले तो हम बिल्कुल निराश हो गए थे, लेकिन सिर्फ एक लाइन कि किसी भी प्रतियोगी छात्र के जीवन में या किसी भी मानव के जीवन में या हम दैनिक जीवन में देखते हैं कि सूर्य उदय होता है फिर अस्त होता है, लेकिन वो सूर्य अस्त होता है तो ऐसा नहीं है कि उदय होने के लिए नहीं होता है। तो हम यही जानते थे कि हमारे जीवन का सूर्य अस्त हुआ है, लेकिन हमारे कर्मों से, हमारे परिश्रम से हमारे जीवन का सूर्य उदय होगा। और निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने गदाधारी की कृपा से हमारा चयन वरिष्ठ प्रवक्ता डायट के पद पर किया है।
जिस तरह सूर्य डेली उदय होता है और अस्त होता है, तो अस्त होने के बाद जिस तरह एनर्जी डाउन हो जाती है, तो सर उसी तरह अट्ठारह बार मेंस लिखे लेकिन अपनी हिम्मत को नहीं हारी और हिम्मत को अपने बनाए रखा। उसी तरह की एक बार ये सूरज फिर से निकलेगा और फिर से चमकेगा और ये जो घने काले बादल छाए हैं दुखों के, वो दूर होंगे और निश्चित तौर पे वो दूर हुए। तो कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन होता है और सर से भी आप लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं कि सर से जो सबसे बड़ी मुझे सीखने वाली बात लग रही है कि 22 साल अपनी एनर्जी को कैसे कोई रोक के एक धैर्य के साथ काम करे, ये बहुत बड़ा टास्क होता है। और जैसे सर ने पाई सफलता, आप भी निश्चित तौर पे अगर आपको भी लगता हो कि आप बहुत समय से मेहनत कर रहे हैं, टूट चुके हैं, तो कहीं ना कहीं सर का इंटरव्यू अगर आप देखेंगे तो आपके आंखों से आंसू आ जाएगा और आपको लगेगा कि हाँ, कि कोई ऐसा बंदा भी है जो आपसे ज़्यादा दुख की स्थिति में है, लेकिन वो लड़ा और जीता भी। तो इसी के साथ नमस्कार, धन्यवाद। और आप हमें सारे प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो इंस्टा हो, ट्विटर हो, Facebook हो, सारे प्लेटफॉर्म पे हमें फॉलो कर सकते हैं। इसी के साथ नमस्कार, धन्यवाद।